नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak और मैं हूं विशाल शर्मा। देश की दूसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी एयरटेल से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। Airtel Business के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ Ajay Chitkara ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि वे अगस्त के तीसरे हफ्ते तक कंपनी के साथ बने रहेंगे। दरअसल bharti airtel ने 26 जून को जारी एक बयान में Ajay Chitkara के इस्तीफे की जानकारी दी है। Ajay Chitkara Airtel कंपनी के साथ पिछले 23 साल से जुड़े हुए थे। इस इस्तीफे के बाद एयरटेल कंपनी में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है। Ajay Chitkara के इस्तीफे के बाद कंपनी अपने बिजनेस सेगमेंट को तीन बिजनेस सेगमेंट में बांट दी है। Global business की कमान वानी वेंकटेश के पास आ गई है, वहीं घरेलू बिजनेस की कमान गणेश लक्ष्मी नारायण के पास आ गई है। नेक्स्ट्रा डाटा सेंटर की कमान आशीष अरोड़ा के पास आ गई है। अब इस फेरबदल पर कंपनी का क्या कहना है ये जान लीजिए। bharti airtel के एमडी और सीईओ गोपाल विट्टल ने इस फेरबदल पर टिप्पणी करते हुए कहा कि मैं इन बिजनेसों को बढ़ाने के लिए वानी, गणेश और आशीष के साथ मिलकर काम करने का प्लान बनाया हूं। उम्मीद है कि बिजनेस को आगे बढ़ाने में तीनों की मदद मिलेगी। इसके अलावा गोपाल विट्टल ने कहा कि मैं Ajay Chitkara के योगदान को जानता हूं। एयरटेल के साथ 23 साल का लंबा सफर रहा है। इस दौरान उन्होंने कई अहम भूमिकाएं निभाई। Airtel Business को मजबूत बनाने में उनका अहम योगदान रहा है। मैं उनके भविष्य के सफर के लिए उन्हें अतिरिक्त शुभकामनाएं देता हूं। बता दें, Airtel Business एक इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी आईसीटी की सेवाएं मुहैया कराने वाली कंपनी है। यह एंटरप्राइजेस, सरकारों, कैरियरों, एमएनओ यानी मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और छोटे व मध्यम उद्योगों को अपनी सेवाएं मुहैया कराती है। सोमवार को एयरटेल का शेयर शून्य दशमलव चार दो फीसदी गिरकर आठ सौ इक्यावन रुपए पर क्लोज हुआ था। पिछले एक साल में एयरटेल के शेयर में पच्चीस फीसदी का उछाल भी आ चुका है। अब जाते जाते एयरटेल का रिजल्ट्स कैसा रहा है ये जान लीजिए। bharti airtel का क्वार्टर फोर में मुनाफा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर 89.2 फीसदी बढ़ा था, यानी फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर थ्री में bharti airtel का मुनाफा एक हजार पांच सौ अट्ठासी दशमलव दो करोड़ था, जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर फोर में एक हजार पांच सौ अट्ठासी दशमलव दो करोड़ रुपए से बढ़कर तीन हजार पांच दशमलव छह करोड़ रुपए हो गया था। bharti airtel का क्वार्टर फोर में आय क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर शून्य दशमलव छह फीसदी बढ़ा था, यानी फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर थ्री में bharti airtel का आय पैंतीस हजार आठ सौ चार दशमलव चार करोड़ था, जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर फोर में पैंतीस हजार आठ सौ चार दशमलव चार करोड़ से बढ़कर छत्तीस हजार नौ करोड़ रुपए हो गया है। bharti airtel का क्वार्टर फोर में एबिट यानी कामकाजी मुनाफा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर एक दशमलव एक फीसदी बढ़ा है, यानी फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर थ्री में bharti airtel का कामकाजी मुनाफा अठारह हजार छह सौ दशमलव सात करोड़ रुपए था, जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर फोर में अठारह हजार छह सौ दशमलव सात करोड़ रुपए से बढ़कर अठारह हजार आठ सौ सात करोड़ रुपए हो गया है। अब bharti airtel का क्वार्टर फोर में मार्जिन कैसा रहा यह भी जान लेते हैं। फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर थ्री में bharti airtel का मार्जिन बावन फीसदी था, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर फोर में बावन फीसदी से बढ़कर बावन दशमलव दो फीसदी हो गया है। आखिर इस खबर के आने के बाद AIRTEL का शेयर कैसे रिएक्ट करेगा ये तो मार्केट खुलने के बाद पता चलेगा। तो इसी तरह बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए biz Tak.